हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माय आर्टिस्टिक वर्ल्ड अभी दो दिन से मैं इस ड्रॉइंग पर काम कर रहा था जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह है अलबर्ट आइंस्टाइन की पोट्रेट यह मैं A2 साइज पर बना रहा हूं चार कोल और ग्रेफाइड दोनों का यूज़ करकर यहां पर मैंने जली रोल पर यूज़ किया है और दोनों साइड वाले हैर्ज मैंने एरेजर से मतलब तो अभी इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं इसके जो यह इसके जो हैंड्स का पोर्शन है और इसके जो कोट है इसका जो उसको मैं शेड करकर आपको दिखाने वाला हूं सॉफ्ट चारकोल पेंसिल कैमलिन की अपसरा का मकैनो एरेजर ब्लेंडिंग स्टंप ग्रेफाइट में वह बहुत लाइट पेंसिल्स यूज़ करने वाला हूं तो मैं यूज़ कर रहा हूं स्टेडलर की एचबी पेंसिल और वाइट जेल पेंस यूनिबॉल और जेली रो कि लार्ग एडियास के लिए टेशू पेपर में यूज़ करने वाला हूं और एक ब्लॉक के रिप तो कि वेले जेले पूल वाला हूं स्टेश का बाइट सीत अपास की एचबी दूज़ करने अखने And I ended back at your spot for what felt like a millionth time Reconnection from separate sections Cause we could meet in the middle with no sense of direction If it's sun up to sun down, we mess around We're way too involved now I never wanted someone to disappear To disappear To just get out of here I never wanted someone to take control I let you take control I let you in too close So baby, just go ghost Now baby, just go ghost Hey You called, I let you in in four walls Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden Kept our secrets safe Cause the temptation, it felt like pure relation I gave you my attention, but now it's hard to mention I don't feel a spark when you say my name Reconnection from separate sections Cause we could meet in the middle with no sense of direction If it's sun up to sun down, we mess around We're way too involved now I never wanted someone to disappear To disappear To just get out of here I never wanted someone to take control I let you take control I let you in too close Too close So baby, just go ghost Now baby, just go ghost To disappear To disappear To disappear To just get out of here तो ड्राइंग अभी कम्प्लीट हो चुकी है, अब है मैं आपको दिखाता हूँ यह लेखो, एक टू साइस पर बनाई है, बहुत बड़ा साइस इसको बनाने हैं मुझको पूरे तीन दिन लग गए थे दो दिन मैंने इसके फेस और बालो पर काम किया और मैंने बैकड़ाउंड पहले सबसे पहले उसका चार कोल से कर दिया था और आज मैंने इसका कोट और हैंड्स कम्प्रीट कर दिया, तो पूरे तीन दिन हो गए मिला और अगर आपको ये ड्रॉइंग और आज की वीडियो पसंद आई हो तो फिर इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और जुड़े रहिए मेरे साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देजेगा साथी में बैल आइकन दबाकर उसको आल पर सेट कर दीजेगा और ऐसी ड्रॉइंग्स चाहिए तो फिर कमेंट बता दीजिए बाई बाई